हेलो प्यारे बच्चों, नवदीप सर के चैनल पर आप सभी का स्वागत है। फिजिक्स अपने पढ़ते हैं और आज पहली बार मैं आपसे इस वीडियो के थ्रू रूबरू हो रहा हूँ। वैसे आप मेरी आवाज़ तो सुनते ही हो हर एक वीडियो में, और पहली बार शक्ल देख रहे हो नवदीप सर की, तो <clears throat> मुझे भी काफ़ी खुशी हो रही है आपसे बात करके, मिलके, क्योंकि देखिए अभी तक अपने चैनल पर जो परिवार है वो काफ़ी बड़ा हो चुका है। लगभग अपने 600 से पार मेंबर पार कर चुके हैं और मैं सभी को परिवार ही मानता हूँ। लेकिन ये जब अपना चैनल के पर वन के सब्सक्राइबर हो जाएंगे, मतलब हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे, तब आपसे लाइव भी मैं बात कर लिया करूँगा, ठीक है, क्योंकि लाइव वाला ऑप्शन हज़ार सब्सक्राइबर के बाद स्टार्ट होता है। और आप सभी को मैं थैंक यू कहना चाहूँगा कि आपने जो ये मैंने चैनल बनाया था इसको आगे बढ़ाने में खूब सहयोग दिया है और आगे भी देते रहोगे। बहुत ही अच्छे बच्चे हो आप, जो भी मेरे साथ बच्चे जुड़े हुए हैं हर एक बच्चे यानी मैं उसका थैंक यू कहना चाहूँगा तहे दिल से कि उसने इस चैनल को बनाने में और साथ में आगे बढ़ाने में सहयोग वो कर रहा है, ठीक है। तो आज कई टॉपिक्स पर मुझे बात करनी थी जो बच्चे अलग-अलग क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो सबसे पहले तो मैं उन बच्चों को बधाई दूंगा जिन्होंने इस बार 12th पास की है। आपके भाई बहन हो सकते हैं आस पड़ोस में, और <clears throat> बहुत सारे यानी जहाँ जिस स्कूल में मैं पढ़ाता हूँ वहाँ भी बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने बहुत अच्छे नंबर लेके 12th क्लास में पास हुए हैं और उन्हीं से अपने को guidance लेनी है। वो बच्चे हमारे लिए क्या हैं, एक आदर्श की तरह हैं। उनके पद चिन्हों पर चल के यानी जो बच्चे सक्सेसफुल हुए हैं कि उन्होंने कैसे पढ़ाई की, किस प्रकार मेंटेन किया, किस प्रकार सिलेबस कवर किया, उन सब से अपने को guidance लेके चलना है। और वैसे तो क्या है कि मैं भी बहुत बच्चों के टच में रहा हूँ और बच्चों का देखता हूँ भी रूटीन कैसा है, कैसे पढ़ते हैं। जिस स्कूल में मैं अब पढ़ा रहा हूँ वहाँ 99 नंबर हाईएस्ट रहे हैं फिजिक्स में 100 में से। तो आपको भी मेरा यही टारगेट है कि जितने भी बच्चे मेरे साथ जुड़ें वो सब अच्छे नंबर लेके पास हो जाएं, ठीक है। तो फिजिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है, आपको क्या है, मेरा चैनल का शुरू करने का मकसद यही था कि जो यूट्यूब है ना, इस पे राजस्थान बोर्ड की फिजिक्स के बहुत ही कम चैनल हैं और जो चैनल बनाए हुए भी हैं उस पर रेगुलर वीडियोस नहीं मिलती। तो मेरी ये इच्छा थी कि मैं सारा सिलेबस आपको कवर करवाऊं और इस बार करवाऊंगा भी मैं आपको सिलेबस कवर ये वाला। लेकिन क्या है कि थोड़ा सा अब स्लो चल रहा था, पंद्रहवां चैप्टर था, कई स्टूडेंट्स कह रहे थे कि सर स्लो हो रहा है। तो उनको मैं एक बात कहना चाहूँगा भी क्या है कि स्लो होने का कारण ये है क्योंकि मेरे पास नोट्स तो अवेलेबल हैं, लेकिन जिस नोट से आपको पढ़ाता हूँ वो नोट्स मैं हैंड टू हैंड तैयार करता हूँ, उसी टाइम तैयार करता हूँ, क्योंकि उसमें राइटिंग इतनी बढ़िया नहीं है।
ठीक है। तो राइटिंग इतनी बढ़िया नहीं होने के कारण क्या है कि मैं दोबारा उन नोट्स को तैयार करता हूँ तो उसमें थोड़ा टाइम लग जाता है। यानी वीडियो के लिए नोट्स मैं अलग से प्रिपेयर कर रहा हूँ ताकि उसमें और इम्प्रूवमेंट्स कर सकूँ मैं, तो तभी थोड़ी सी वीडियो आपको स्लो मिल रही थी। अब मैंने नोट्स काफ़ी दो तीन चैप्टर के प्रिपेयर कर लिए हैं, तो वो अपने आप करेंगे। जब चैप्टर सेकंड स्टार्ट होगा ना, तब आपकी क्लास मैं हो सके रेगुलर लिया करूँगा, ठीक है ना। नहीं तो आपको ज़्यादा वेट नहीं करवाऊंगा इसमें। तो क्या हुआ कि कई वीडियोस के बीच में पाँच पाँच छः छः दिन का गैप आ गया, तो इतना बड़ा गैप आपको नहीं दूंगा मैं। लगभग कोई एक दिन का गैप हो सकता है, एक दिन से ज़्यादा का गैप नहीं होगा। और स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि सर आप सिलेबस कब तक करवा दोगे, तो देखो इस ईयर में सिलेबस आप ऐसे मान के चलो भी दिसंबर या जनवरी माह तक करवा सकता हूँ, ठीक है। दिसंबर जनवरी मंथ तक अपने क्या है उसको कंप्लीट करने की ट्राई करेंगे। और हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों को ही करवाता हूँ मैं, हिंदी मीडियम भी और इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स भी दोनों ही फ़ायदा लेते हैं। तो आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि इस चैनल को आगे से आगे शेयर करें, सब्सक्राइब करें, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। आपको क्या है कि फ़िज़िक्स के लिए आप क्या करते हो, ट्यूशन जाते हो, वहाँ इतनी बड़ी बड़ी फ़ीसें देते हो, छः छः सात सात हज़ार, और यहाँ पे आपको ट्यूशन वाला काम यूट्यूब पे मिल रहा है और बहुत आपके बहुत बढ़िया रिस्पांस आ रहे हैं। मुझे बहुत खुशी हुई इस बात की कि बच्चे कह रहे हैं कि सर हमें बहुत अच्छे तरीके से समझ आ रहा है। उसके लिए मैं आपका thank you करता हूँ कि आपको समझ आ रहा है, वो भगवान की दया है। चलो आपको समझ आता है, भगवान ऐसी तरह अपने चैनल को बनाए रखे और आपके समझ आता रहे सब कुछ। बाकी देखो एक पॉइंट ये है, कई स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि सर जो सिलेबस है वो कम होगा या नहीं होगा 12th क्लास का। तो सिलेबस की मैं आपको बात बता दूं भी, जो सीबीएसई बोर्ड है उसने अपना सिलेबस कम किया है, थर्टी परसेंट कम किया है। और अब पिछले तीन चार दिनों से ये न्यूज़ चल रही थी कि जो सिलेबस है वो क्या है कि कम अपने करने की ट्राई करेंगे। अपने जो शिक्षा मंत्री है वो कह रहे हैं कि अपने भी राजस्थान में भी कम करेंगे उसको। पहले कई दिन पहले मैंने ये न्यूज़ पढ़ी थी कि नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास, सॉरी फर्स्ट से नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास का सिलेबस कम कर देंगे, टेंथ और ट्वेल्थ का वही रखेंगे। लेकिन अब कह रहे हैं कि कम होगा थर्टी परसेंट। तो सिलेबस तो चलो मान लो कम हो जाएगा, लेकिन आपको ये चीज़ याद रखो कि सिलेबस कम होने से आपको ओनली ट्वेल्थ क्लास में फ़ायदा हो सकता है, आगे के लिए कभी फ़ायदा नहीं हो सकता। कारण क्या है उसका वो सुनो कि देखो ट्वेल्थ क्लास में आप कहोगे भी हाँ सिलेबस हमारा कम हो गया, सेवेंटी परसेंट हो गया, कवर करना अपने को मुश्किल था इतना ज़्यादा, उसको कम कर दिया, आपको खुशी हो सकती है। लेकिन बड़ी क्लासों में जाके, क्योंकि जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास है ना वो आपका बेस है, वहाँ पे आप क्या करते हो, जितने भी यानी कि अपने टॉपिक कवर करते हो वो सारे आपके बेस हैं। मतलब जैसे आप मकान बनाते हो, मकान की नींव होती है, नींव पर ही मकान खड़ा होता है, तो वैसे ही आपका ये वाली चीज़ नींव है, ग्यारहवीं और बारहवीं। इसको अगर आपने अच्छे तरीके से कर लिया तभी बड़ी क्लासों में जाके आप समझ सकते हो आसानी से।
तो वही चीज़ है कि अगर मान लो कि यहाँ पे आपने आपको कह दिया भी आपका थर्टी परसेंट सिलेबस कम हो गया, तो ऐसे तो नहीं भी बड़ी क्लासों में जाके वो सिलेबस अपने को नहीं मिलेगा, वो वाले टॉपिक नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये वाले जो टॉपिक है ना ग्यारहवीं बारहवीं की, ये बेसिक हैं। आगे जो बड़े टॉपिक आएंगे वो इसी पर बेस्ड होंगे, ग्यारहवीं बारहवीं के टॉपिक्स पर, ठीक है। तो आपको क्या है कि आपको ऐसे नहीं सोचना भी हमारा सिलेबस कम होगा हमें बहुत फ़ायदा होगा। हाँ, 12th क्लास में मैं ज़रूर बोल सकता हूँ कि आपको फ़ायदा हो जाएगा, अभी कम पढ़ना पड़ेगा, लेकिन मेरी ये इच्छा है कि आप जितना भी पढ़ो वो सारा आपके आगे काम आए। आप तो अब अब 12th क्लास की सोच रहे हो, लेकिन मैं आगे की भी सोच के चल रहा हूँ। जैसे मान लो कि मैंने सीबीएसई बोर्ड का सिलेबस देखा तो उसमें क्या है, जो अब मैं पंद्रहवां चैप्टर करवा रहा हूँ उसमें से बात बताता हूँ आपको कि पंद्रहवां जो चैप्टर है ना उसमें उसमें उन्होंने अर्ध आयु काल और माध्य आयु काल यानी हाफ लाइफ और जो मीन लाइफ होती है वो वाले टॉपिक डिलीट कर दिए उन्होंने। तो डिलीट कर दिए तो मतलब अब जो 12th क्लास वाले स्टूडेंट है उसको नहीं पढ़ेंगे, तो नहीं पढ़ेंगे तो आगे जो न्यूक्लियर फिजिक्स तो आगे भी आती है, बीएससी में आएगी, या फिर इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट भी, इंजीनियरिंग में मैं, मेरे कई फ्रेंड हैं वो बता रहे थे कि बीटेक फर्स्ट ईयर जो होता है वहाँ पे जो ये फिजिक्स है ये सारी आती है ग्यारहवीं बारहवीं की। तो भाई ये टॉपिक आपके बेसिक है, आपको इनसे बचना नहीं चाहिए। हाँ, अगर मान लो सिलेबस में से कई टॉपिक्स डिलीट होते हैं तो वो डिलीट टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊंगा ज़रूर। आप क्या करना उसको एक बार देख लेना, पेपरों के लिए उसको तैयार मत करना, लेकिन आपको पता तो होना चाहिए भी ये टॉपिक किससे रिलेटेड है, किससे किसकी इन्फॉर्मेशन मिलती है अपने को, या किससे किस किस चीज़ के बारे में नॉलेज मिलती है, ठीक है। तो मतलब आपका जो टॉपिक है वो सारे तैयार होने चाहिए, क्योंकि अब जो करंट सिलेबस चल रहा है ना सीबीएसई का भी और राजस्थान बोर्ड का भी, उसमें उन्होंने लगभग सारे टॉपिक कवर किए हैं जो बड़ी क्लासों में काम आते हैं। तो आप ये अपने मन से वहम निकाल दो भी सिलेबस कम होने से हमें फ़ायदा होगा। अब हो सकता है बड़ी क्लासों में जाके आपको फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पे तो चीज़ें वो तो ये मान के चलते हैं, आगे कॉलेज में जाओगे ना वो ये मान के चलेंगे कि आपको सारी चीज़ें आती है। आप वहाँ पे ये नहीं कह सकते कि सर हमारा सिलेबस डिलीट हो गया था हमने तो पढ़ी नहीं। आपको प्रोफेसर वहाँ पे कभी नहीं बताएंगे भी हाफ लाइफ की डेफिनेशन क्या है, अर्ध आयु काल की, ठीक है। तो सिलेबस मैं आपको कंप्लीट करवाऊंगा। हाँ, वो सिलेबस आप करते रहना जो सिलेबस आपके यानी कि होगा, जो डिलीट हो जाए उसे एक बार ज़रूर देखना, वो टॉपिक समझ लेना आप, क्योंकि बड़ी क्लासों में जाने पर आपको ऐसे तो होगा भी ये टॉपिक हाँ मैंने पढ़ा था, ठीक है ना, उसके नोट्स भी तैयार कर लेना आप। और <clears throat> नेक्स्ट जो है वो है कि जो अपने चैनल पर मैं सोच रहा हूँ कि अब नेक्स्ट अपना चैप्टर नंबर सेकंड स्टार्ट होगा, गाउस के नियम वाला या गॉस लॉ वाला चैप्टर स्टार्ट होगा। तो उसमें क्या है कि जैसे जैसे मैं आपको पार्ट डालता जाऊं तो आप क्या करना, कमेंट बॉक्स में मुझे अपने डाउट्स बताते रहना।
ठीक है, बड़े डाउट्स बताते रहना कि जो डाउट आपको लगे जहाँ पर भी भी सर इस टॉपिक में मुझे डाउट है, तो मैं क्या करूँगा कि जब अपना चैप्टर ख़त्म हो जाएगा, एंड हो जाएगा चैप्टर का, तो लास्ट में एक वीडियो बना दूंगा डाउट पे। जितने भी आपके डाउट होंगे वो सारे डाउट इकट्ठे करके 10-15 जितने टॉपिक डाउट के आपके हैं वो सारे क्वेश्चंस उसमें डिस्कस कर लूँगा। सेकंड चैप्टर से ये चीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ मैं, पिछले तीन चैप्टर में ये चीज़ नहीं हो पाई है, उस पर भी अगर आपको डाउट हैं तो उस पर भी मैं बना दूंगा वीडियो, अगर आपको किसी को भी डाउट है। और बहुत अच्छा आप कर रहे हो, डेली वीडियोस देखते हो और ऐसे ही देखते रहना। देखो जो फिजिक्स सब्जेक्ट है ये कंटिन्यूटी मांगता होता है। फिजिक्स सब्जेक्ट में क्या है कि आप टूटने नहीं चाहिए सब्जेक्ट से। फिजिक्स क्या है, साइंस साइंस और मैथमेटिक्स दोनों का मिक्सचर है फिजिक्स जो सब्जेक्ट है। साइंस भी आप पढ़ते हो, साइंस में क्या होता है, थ्योरी होती है, ठीक है ना, तो थ्योरी होती है, थ्योरी भी आप पढ़ते हो, डेरिवेशन भी पढ़ते हो, फार्मूला भी पढ़ते हो, वो सारे मैथ में होते हैं। तो तभी क्या है कि दो चीज़ों का मिक्सचर है, थ्योरेटिकल पोर्शन भी आता है फिजिक्स में और मैथमेटिकल पोर्शन भी आता है, दोनों ही आपको पढ़ने पड़ते हैं। लेकिन फिजिक्स है बहुत ही ज़बरदस्त सब्जेक्ट, इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट। अगर एक बार इंटरेस्ट बन गया ना आपका, फिजिक्स छोड़ने का मन नहीं करेगा आपको, ठीक है। तो ये एक यानी कि था भी फिजिक्स को आप क्या करो, मेन जो मैं अपनी खुद की बात बताता हूँ, मेरे 12th क्लास में खुद के 86 परसेंटेज थे और उस टाइम मैंने मेहनत भी बहुत की थी। उस टाइम उस टाइम के 86 यानी आज से 10 साल पहले के 86 आज के 96 के करीब बनते हैं, ठीक है ना। तो क्योंकि उस टाइम मार्किंग टाइट होती थी। और आपको बात बताता हूँ कि फिजिक्स जो सब्जेक्ट है ना भाई, ये लिख के याद होता है। मैं लिख के याद करने का हमेशा क्यों कहता हूँ आपको, क्योंकि मैंने खुद ये प्रैक्टिकल किया हुआ। और हम जो हॉस्टल में रहते थे तो वहाँ सारे यानी जितने भी मेरे साथ टॉपर स्टूडेंट्स थे वो सारे लिख के याद करते थे। हमें ये होड़ लगी रहती थी भाई कौन ज़्यादा रफ कॉपीज़ भरेगा, ठीक है ना। तो फिजिक्स को जितना लिखोगे, लिख लिख के करोगे, उतना ही याद होगा। अब जैसे मैथमेटिक्स है, मैथमेटिक्स आप क्या करते हो, रट्टा नहीं लगा सकते मैथ का, सवाल आपको करके देखने पड़ेंगे फिर ही आप उनको कर सकते हो, ठीक है। तो यही चीज़ फिजिक्स में है कि फिजिक्स को जब भी आप डेरिवेशन करो, जब भी लेके बैठो, पहले वीडियो देखो, वीडियो से नोट्स बनाते चलो साथ में। और अगर आपको अलग से चाहिए नोट्स भी, आपको ओनली वीडियो देखनी है तो मैं टेलीग्राम चैनल पर डालता हूँ। टेलीग्राम चैनल मेरा है RBSE physics notes, बीच में आपको कुछ नहीं गैप छोड़ना, टेलीग्राम ऐप भर के और उसमें RBSE physics notes लिखना है। वहाँ पे मैं हर एक वीडियो का जो भी पार्ट डालता हूँ साथ में उसके पीडीएफ नोट्स डाल देता हूँ, तो वो पीडीएफ नोट्स से आप नोट्स बना सकते हो। अगर आप ओनली वीडियो देखना चाहो भी मुझे डिस्टर्ब नहीं होना है बीच में, तो वीडियो देखो और नोट्स वहाँ से तैयार कर लो, ठीक है। तो उसके बाद जब आपने नोट्स तैयार कर लिए, उस चीज़ को जब तक आप दो तीन बार रफ कॉपी में लिख के नहीं देखोगे वो आपकी याद नहीं हो पाएगी। तो ये आप आदत बना लो फिजिक्स में कि जब भी आपको फिजिक्स पढ़नी है उसको लिख के पढ़ना है।
रट्टा नहीं मारना, रट्टे वाला बच्चा कभी फिजिक्स में आगे नहीं बढ़ सकता, कभी भी उसके नंबर नहीं बनते हैं। फिजिक्स रट्टे वाला सब्जेक्ट ही नहीं है, आप इसमें रट्टा नहीं मार सकते। एक बार रट्टा मार के याद कर लोगे, थोड़ा सा घुमा के पूछ लिए ना क्वेश्चन, वहाँ गट्टी गोल हो जाती है, ठीक है ना। तो फिजिक्स को हमेशा समझ के चलो, समझ के चलो और अच्छे तरीके से उसको लिख के याद करके चलते रहो, आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी फिजिक्स पढ़ने में। तो ये चीज़ होगी फिजिक्स पढ़नी कैसे है। अब नेक्स्ट बात है कि इस चैनल पर फिजिक्स के लिए मैं सोच रहा हूँ कि आगे इलेवेंथ और बीएससी के, बीएससी के लिए भी वीडियोस बनाऊँ। तो जो भी आपके इलेवेंथ के आपके भाई बहन है, कोई इलेवेंथ में पढ़ता है या फिर आगे बीएससी कर रहा है, तो उसको इन्फॉर्म कर देना कि जब से भी उनके कॉलेज स्टार्ट होंगे, या कॉलेज स्टार्ट तो देखो लेट ही होंगे, या फिर टेंथ क्लास का जब रिजल्ट आ जाएगा, रिजल्ट के बाद मैं इलेवेंथ क्लास की वीडियो स्टार्ट कर दूंगा। मतलब अब जो टेंथ वाले वो इलेवेंथ में होंगे, फिर ही सोचेंगे भी हमें फिजिक्स साइंस लेनी है या आर्ट्स लेनी है या कुछ भी लेना है, ठीक है। तो तब आ, मैं इलेवेंथ क्लास की वीडियोस भी स्टार्ट कर दूंगा। और बीएससी के लिए भी इसी प्रकार बीएससी का अगर सेशन जब भी स्टार्ट होता है तो बीएससी के नोट्स भी मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ और BSc first year second year सभी के लिए मैं वीडियो स्टार्ट कर दूंगा। लेकिन करंटली ये 12th वाली चलती रहेगी, इसको आप इसको कंटिन्यू रखेंगे, ये वीडियोज़ आपको लगातार मिलती रहेंगी 12th क्लास के स्टूडेंट्स को। क्योंकि इस बार मुझे बहुत खुशी हुई, मेरा फर्स्ट ईयर था स्कूल में पढ़ाने का और बहुत ही अच्छे नंबर आए स्टूडेंट्स के, तो मुझे वाकई में बहुत ही यानी कि ये खुशी मिली कि हाँ मैंने मेहनत करवाई थी तो मुझे उसका फल मिला। अब यूट्यूब पे अपना जो परिवार है, ये सारा मैं इसको परिवार ही कहता हूँ, जो छः साढ़े छः सौ जने आप मेरे से जुड़े हुए हो, आप मेरे परिवार के जैसे हो, क्योंकि आपने इस चैनल को बनाया है, आप इस परिवार के मेंबर हो। तो तभी क्या है कि मैं जो आप मेरे परिवार के मेंबर हो उन सभी के नंबर बढ़िया आएँ, आप सभी यानी कि बहुत ही ऊंचाइयों तक पहुँचे, बहुत ही अच्छे नंबर लेके आएँ, तभी मैं आपकी हेल्प के लिए आपके बड़े भाई के तौर पे आपकी हेल्प करता हूँ, ठीक है। और जो भी आपके डाउट्स हैं उनको क्लियर करने की ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करता हूँ। तो आगे भी अपने इसी तरह से मिलते रहेंगे। ये कुछ अपने आज मेन इशू थे। तो सिलेबस का मेन इशू था, सिलेबस स्टूडेंट बार-बार पूछ रहे थे, तो भाई सिलेबस आपका कम हो जाए तो 12th क्लास में उसका फ़ायदा होगा, लेकिन आगे के लिए नुकसान होगा। तो अपने को तो हर टाइम का, हर सिचुएशन या हर टाइम को लेके चलना होगा। ऐसे तो नहीं भी 12th क्लास में आपको फ़ायदा हो गया बस उसके बाद तो क्या है, उसके बाद अपने को उस चीज़ का लॉस होगा। तो सिलेबस चाहे कम हो जाए, आपको टॉपिक सारे करवाऊंगा, बस आप ये करना कि उन टॉपिक को एक बार देख लेना, उसके बाद चाहे मत देखना। और अगर फिर भी देखना चाहो तो फिजिक्स क्या है, फिजिक्स बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आपको कभी बोरिंग नहीं लगेगी। जो फिजिक्स को बोरिंग समझता है ना, वो नंबर नहीं बना सकता इसमें। तो बोरिंग कभी नहीं समझना इस सब्जेक्ट को, हमेशा इसको लिख के प्रैक्टिस करके और अच्छे तरीके से अभ्यास करते रहो, याद करते रहो। और आगे भी अपने इसी तरह बातें करते रहेंगे। सेशन अब मैं बनाता रहूँगा। आज आपसे रूबरू हो गया हूँ और वैसे मैं रहने वाला हूँ हनुमानगढ़ ज़िले का और गंगानगर ज़िले में टीचिंग करवाता हूँ। और तब तक के लिए thank you, have a nice.